हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं rajcomics में भोकाल सीरीज का अगला कॉमिक विशेषांक MRITYUSANKET का दूसरा और अंतिम भाग। और एक झपट्टे के साथ प्रहारा को भोकाल से, भोकाल के मस्तक से उठाकर दोबारा अंधेरे में विलीन हो गया। ओह, दोनों हाथों से शव को थाम रखा था, इसलिए ना भोकाल कुछ कर पाया ना उसे कुछ करने का अवसर मिला। आश्चर्य से फटी भोकाल की आंखें उस रेखा चित्र की तरफ उठ गई और साए साए करते मस्तिष्क में उठ गया वह विचार। उस रेखा चित्र की तरह प्रहारा उड़ गया है। अब समझ में आया तुरीन की बात का अर्थ। तुरीन के रूप में मैंने मृत्यु संकेत को देख लिया है और अब तक जितनी भी घटनाएं मेरे सामने आई हैं उनमें उसमें जिसने भी वेंसी को देखा वो मारा गया। मैंने भी देख लिया अपना मृत्यु संकेत। औरों की तरह मैं भी मारा जाऊंगा। अगले सात दिनों का कोई भी क्षण हो सकता है मेरी मृत्यु का क्षण। यह जानकर स्तब्ध रह गया था विकास नगर। महाबली वेंसी, महाबली को वेंसी दिख गई। अब उन्हें मृत्यु से कोई नहीं बचा सकता। अगले सात दिनों में हमें कभी भी महाबली भोकाल की दुखद मृत्यु का समाचार मिल सकता है। हे ईश्वर, रक्षा कर हमारे रक्षक की। महाबली की जगह काश वह वैंसी मुझे दिख जाती। अपार दुख की यह लहर विकास नगर के गली मोहल्ले में ही नहीं, राजमहल में भी दौड़ी हुई थी। यह अत्यंत दुख का विषय है महाबली की तुरीन की आत्मा के रूप में तुमने अपने मृत्यु संकेत को देख लिया है और तुम शीघ्र ही काल के काल मौत के शिकंजे में फंसने आ रहे हो। अगर महागुरु को यही स्वीकार है तो मुझे इसका कतई दुख नहीं है महारानी। आने वाली मृत्यु को मैं हंसते हंसते गले लगाना पसंद करूंगा, परंतु मृत्यु की गोद में समाने से पहले मैं काला महल जाकर वर्षों से उसमें दफन रहस्यों को सारे संसार के सामने ज़रूर लाऊंगा। अब यही मेरा एकमात्र लक्ष्य होगा। एक निवेदन मैं आप सभी से भी करना चाहूँगा, मेरे लिए दुखी होकर राजकाज में विघ्न मत डालिए, क्योंकि मेरे जीवन से कहीं अधिक महत्वपूर्ण है विकास नगर। मुस्कराता हुआ वहाँ से चला गया, लेकिन चला गया भोकाल, लेकिन वे कहाँ मुस्करा पाते जिन्हें भोकाल के प्राण अपने प्राणों से अधिक प्यारे थे। हम आपके बिना जीवित नहीं रह सकती स्वामी। हमें आज्ञा दीजिए कि हम आपकी मृत्यु के पश्चात आपके साथ ही चिता की अग्नि में जलकर सती हो जाएं। मूर्खों जैसी बातें मत करो। मेरे साथ साथ अगर तुम भी इस संसार से चली गई तो इन बच्चों का क्या होगा? काला महल से दुष्ट आत्माओं को मिटाकर रख दूंगा मैं और वहाँ से अपना प्रहारा प्राप्त कर लूँगा। कल का सूर्योदय वाला, कल का सूर्योदय काला महल की आत्माओं का विनाश अपने साथ लेकर आएगा। कल के सूर्योदय के बीच आज की रात का अंधकार था, जिसका पूरा लाभ उठा रहा था वह साया। शीघ्र ही जिसकी सुलगती आंखों के सामने था भोकाल। भोकाल मृत्यु का हकदार, मेरे गोलक का शिकार। विद्युत की गति से घूमता गोलक उसके हाथ से छूटा और सनसनाता हुआ बड़ा उस भोकाल के मौत बनकर जो गहरी नींद में सोया हुआ था। मालूम नहीं था उसे कि उसकी वह नींद मौत की नींद में बदलने जा रही है।
और ऐसा हो भी जाता अगर बाणों की उस बौछार ने भोकाल की तरफ़ बढ़ते गोलक को अपना निशाना और उन खंजरों ने गोलक फेंकने वाले को अपना शिकार न बनाया होता। खच खच, आ! भयंकर चित्कार निकली उसके मुख से, जिसने भोकाल को बिस्तर से उछाल दिया। कौन है उधर? आपका शत्रु आपको सोया जानकर आपको अपना लक्ष्य बनाना चाहता था। मालूम नहीं था उसे कि जिसके पति पर विपत्तियों की तलवार लटक रही हो, उसकी पत्नियों की आँखों से नींद कोसों दूर होती है। सलोनी रूपसी, तुमने मेरे प्राण बचाए? नहीं, हमने आपके नहीं, अपने प्राण बचाए हैं। आप निश्चिंत होकर सोइए स्वामी, आपकी ये दासियाँ जागकर आपकी रक्षा करेंगी। नहीं सलोनी, यह समय सोने का नहीं, सतर्क रहने का है। सोकर मैं वास्तव में बहुत बड़ी भूल कर रहा था। भोकाल बात तो सलोनी से कर रहा था, लेकिन उसका मस्तिष्क कहीं और स्थिर था। वैंसी के रूप में तुरीन ने जिन रेखा चित्रों की तरफ़ इशारा किया था, उनका अर्थ मैं उस समय नहीं समझ पाया था, लेकिन अब मुझे सब कुछ समझ में आ रहा है। प्रहारा वाले रेखा चित्र की मदद से तुरीन मुझे बताना चाहती थी कि मुझे प्रहारा को संभाल कर रखना है। मैं ऐसा ना कर सका, इसलिए मैं उसे गंवा बैठा। और निंद्रा से संबंधित रेखा चित्र इशारा था इस बात की तरफ़ कि जब तक संकट मेरे सिर पर मंडरा रहा है, मुझे सोना नहीं है, लेकिन मैंने सोने की भूल की। अगर सलोनी व रूप से नहीं होती तो मुझे अपनी इस भूल पर पछताने का भी अवसर न मिला होता। परंतु अखंडनाथ और वृक्षों से संबंधित रेखा चित्रों की मदद से वह क्या कहना चाहती थी? कहीं ये तो नहीं कि मुझे अखंडनाथ और वृक्षों से सावधान रहना है? किस सोच में डूब गए स्वामी? भोकाल अभी कुछ और भी सोचता अगर रूपसी की आवाज़ उसको वर्तमान के धरातल पर नहीं लाती। सोच विचार छोड़कर निश्चिंत होकर विश्राम कीजिए स्वामी। अब तो विश्राम तभी करूँगा सलोनी, जब जान लूँगा मेरी मौत के इस दूत को किसने भेजा था। बड़े ही गौर से भोकाल हत्यारे का निरीक्षण करने में जुट गया और पहुँचा उस उछाल देने वाले निष्कर्ष पर। इसके जूतों पर काली मिट्टी के कण मौजूद हैं और ऐसी मिट्टी सिर्फ़ काला महल की होती है। इसलिए यह स्पष्ट है कि यह काला महल से आया है। काला महल से इसका मुझे मारने के लिए आना निश्चय ही इस बात का संकेत है कि वहाँ कोई षड्यंत्र पनप रहा है। इसलिए मुझे अब और विलंब न करते हुए षड्यंत्र का पर्दाफाश करने तुरंत ही काला महल जाना होगा। टन ओ। अचानक वातावरण में गूंज उठी हुई आवाज़, जिसने भोकाल के मस्तिष्क को झंकृत करके रख दिया। अखंडनाथ, ये तो अखंडनाथ बजा है। किसने बजाया उसे? क्षमा करें स्वामी, ये समय अखंडनाथ के विषय का विषय में सोचने का नहीं है। इस समय खुद आपके प्राण संकट में है। कृपया अपना ध्यान अखंडनाथ से हटा लीजिए। नहीं रूपसी नहीं, अपने प्राणों को संकट में देखकर अपने कर्तव्य को भूल जाने वाले मनुष्य कायर और स्वार्थी कहलाता है। मैं अपने नाम के आगे ये उपाधियाँ लगवाना नहीं चाहता, इसलिए प्राण रहे ना रहे, कर्तव्य की लाज अवश्य रहेगी। अपनी दोनों पत्नियों को हतप्रभ खड़ा छोड़ वहाँ से रवाना हुआ वह कर्तव्य का पालन करता। शीघ्र ही अखंडनाथ बजाने वाले फरियादी के सामने नज़र आया। कहो फरियादी, अखंडनाथ बजाने की आवश्यकता क्यों आन पड़ी? अपने परिवार के उन सदस्यों के लिए, जो अब शव बन चुके हैं। हे महागुरु, किसने किया तुम पर यह अन्याय? उन डाकुओं ने जो पूर्वी क्षेत्र से आते हैं और लूटपाट के साथ भीषण नरसंहार करके लौट जाते हैं। पूर्वी क्षेत्र? पूर्वी क्षेत्र में तो काला महल भी स्थापित है। हाँ, और काला महल की तरफ़ लोग कभी नहीं जाते, इसलिए वे दस्यु आसानी से बड़े आराम से विनाश का ये खेल खेल रहे हैं। मुझे आशा है आप उन दस्युओं के आतंक को समाप्त करेंगे। निश्चिंत रहो मित्र, मैं तुम्हें वचन देता हूँ कि उन दस्युओं के आतंक का खेल समाप्त होगा, उनके जीवन के खेल के साथ। महाबली। अचानक वह ग्रामीण चीख उठा और दूसरे ही क्षण रबड़ की गेंद की भांति हवा में उछलकर भोकाल से टकराया। ग्रामीण की हरकत ही उसका धक्का भी अप्रत्याशित था। भौचक भौचक्का भोकाल दूर जा गिरा और तब उसे देखा वह हृदय विदारक दृश्य। ओह ओह अखंडनाथ से उस फरियादी ने मुझे तो धक्का देकर बचा दिया, परंतु स्वयं को ना बचा पाया। जिस मृत्यु ने फरियादी को जकड़ा वह मेरे लिए आई थी। भोकाल ने अपने आप को शीघ्र ही संभाला। मुझे उस बलिदानी की फरियाद पूरी करनी है। पूर्वी क्षेत्र की तरफ़ चल पड़ा भोकाल, एक एक कदम फूक फूक कर रखता हुआ। यह रास्ता वृक्षों से भरा हुआ है और तुरीन के रेखा चित्रों के अनुसार वृक्ष मेरे लिए घातक हो सकते हैं, इसलिए मुझे इस रास्ते पर बेहद सतर्क और सावधान रहना होगा। सिंह सा सावधान और चीते सा चौकन्ना था भोकाल, इसलिए वह सुन सका वह हल्की सी सरसराहट टन और बचा सका उस सनसनाती कुल्हाड़ी से अपने प्राण। ठाक! ओह! एक वृक्ष से छूटकर वह कुल्हाड़ी दूसरे वृक्ष में जा धसी थी। इसी के साथ मानो वहाँ कुल्हाड़ियों की बारिश सी हो गई। उफ! अपने आप को धरा पर गिरा लेने का विचार अगर मेरे मस्तिष्क में एक क्षण बाद आया होता तो इन कुल्हाड़ियों ने मेरे शरीर को सैकड़ों टुकड़ों में बांट दिया होता। लेकिन ये कुल्हाड़ियाँ अपने आप ही पेड़ों से कैसे छूट रही हैं? यंत्र चालित, यंत्र चालित हैं ये सब। अवश्य इन वृक्षों में ऐसे यंत्र लगे हैं जो मेरे यहाँ कदम रखते ही सक्रिय उठे हैं। जल्द ही अब किसी भी वृक्ष से कुल्हाड़ी नहीं छूट रही। इसका अर्थ है कि वृक्षों में लगे हुए यंत्र निष्क्रिय हो गए, संकट समाप्त हो चुका है। भोकाल का सोचना गलत था। वह संकट की स्थिति, यह संकट की समाप्ति नहीं बल्कि शुरुआत थी। ओ ये क्या, वृक्ष की टहनियाँ? ओह, भोकाल को जकड़ने वाली वृक्ष की टहनियाँ ही थी वे। लेकिन ना वे टहनियाँ साधारण थी और ना वृक्ष। उफ, ये वृक्ष मनुष्यों की तरह चल रहा है और इसकी टहनियाँ बेहद तेजी से मेरे शरीर को जकड़ती जा रही हैं। अपनी संपूर्ण शारीरिक शक्ति लगाकर भी मैं इन टहनियों के कसाव को बढ़ने से रोक नहीं पा रहा हूँ। मुझे ऐसा आभास हो रहा है जैसे मेरे लहू का प्रवाह रुक रहा है, मेरी हड्डियाँ चटकने को तत्पर है। शीघ्र ही स्थिति मेरे हाथ से निकल जाएगी अगर मैंने तुरंत ही नहीं पुकारा, भोकाल! उस नाम के पुकारने के साथ ही भोकाल के शरीर में समा गई वह प्रलंकारी शक्ति। हाथ में आ गई थी वह तलवार जो फौलाद के फौलाद को भी फाड़ सकती थी। खचाक! भोकाल की शक्ति के आगे छिपा न रह सका वह रहस्य। ओह, इस वृक्ष में से वह व्यक्ति निकलकर भाग खड़ा हुआ। इसका मतलब मेरा सोचना सही निकला। यह वृक्ष वास्तव में ही यांत्रिक है और हर वृक्ष को यह व्यक्ति ही संचालित कर रहा था। लेकिन मैं भागते हुए उस व्यक्ति को रोकूँगा नहीं। भोकाल ने उस व्यक्ति को नहीं रोका, जो आंधी तूफ़ान की तरह भागता हुआ महल के विशाल द्वार के सामने पहुँचा, जिसका खुलना एक समस्या थी। लेकिन उसके लिए नहीं। उसने तो बड़े इत्मीनान से द्वार पर लगी एक छोटी सी कील को दबाया। दूसरे ही क्षण उसके सामने वह भारी द्वार अपने आप ही खुलता चला गया। चार और उसके पीछे अपने आप ही बंद होता चला गया। एक क्षण बाद ही वह महल के अंदर मौजूद एक मूर्ति की नाक मरोड़ता नज़र आ रहा था और फिर नज़र आ रहा था उस उस रास्ते पर भागता हुआ जो निश्चय ही मूर्ति की नाक मरोड़ने के पश्चात दीवार में प्रकट हुआ था। फिर कुछ देर तक वह भूल भुलैया से बने उस रास्ते पर दौड़ता रहा और अंत में रुका वहाँ, जहाँ उसके बहुत से साथी मौजूद थे। यांत्रिक वृक्षों की सहायता से मैं भोकाल को मारने में सफल नहीं हो पाया। उसकी शक्तियों ने हमारे यंत्रों को परास्त कर दिया। बड़ी मुश्किल से उसके हाथों से बचकर यहाँ पहुँचा हूँ मैं। मैं चाहता तो ऐसा नहीं हो पाता, लेकिन मैंने तुम्हें बचकर भागने का अवसर दिया था कि तुम्हारे पीछे पीछे मैं भी काला महल में छिपे इस स्थान पर पहुँच जाऊँ जहाँ बसता है लूटपाट और हत्याओं के लिए प्रसिद्ध दस्यु कबीला। अब तुम्हें सारे संसार के सामने लाकर मैं काला महल से जुड़ी भ्रांतियों को समाप्त कर दूँगा। तू ऐसा नहीं कर पाएगा भोकाल, क्योंकि उससे पहले ही तू दसियों कबीले के सरदार कालका के हाथों समाप्त हो जाएगा। फड़ाक! साक्षात काल के अवतार कालका के एक ही प्रहार ने भोकाल के मस्तिष्क को अंतरिक्ष में घुमा दिया। अब भोकाल जब तक संभल पाता, इससे पहले ही ओह, ऊपर से गिरे भारी पिंजरे ने उसे कैद कर लिया। लूटपाट और हत्याएँ करने के काम को हमारे कबीले में अपराध का नहीं, वीरता का नाम दिया जाता है। सदियों से हमारा कबीला यही करता आया है, लेकिन जब से विकास नगर की जनता का भार तूने संभाला है, तब से हमें विकास नगर विकास नगर में खुलकर अपराध करने में असुविधा हो रही थी। तब हमने तंग आकर यह राज्य छोड़ने का निर्णय कर लिया। लेकिन हम उस निर्णय पर अमल कर पाते उससे पहले ही हमें एक मददगार मिल गया। उसने हमारी सहायता की और लूटपाट करके तुझसे बचने के लिए इस काला महल का पता बताया। अपनी अद्भुत कलाओं और अफवाहों की मदद से जिसे हमने समस्त विकास नगर में अभिशप्त महल के रूप में प्रसिद्ध कर दिया। धीरे धीरे लोगों के हृदय में काला महल के प्रति भय उत्पन्न होने लगा और धरा को फाड़ कर बाहर निकलने वाले शवों के रूप में हमारे मायावी दृष्टि भ्रम और इस अभेद पिंजरे के रूप में हमारे अद्वितीय यांत्रिक ज्ञान का प्रमाण तो तुम्हें मिल ही चुका है। हाँ, तुम्हारी शक्तियों का प्रमाण तो मुझे मिल चुका है कालका, परंतु भोकाल के आगे तुम्हारा ये यांत्रिक प्रजा भेद नहीं है। अगर तू अपनी ज्वाला शक्ति की मदद से इस पिंजरे को गलाने की सोच रहा है तो ये तो ये विचार त्याग दे, क्योंकि तेरे ऐसा करते ही इस महल के चप्पे चप्पे पर बिछा विस्फोटक पदार्थ आग पकड़ लेगा और फिर ऐसा विस्फोट होगा जो इस महल के साथ साथ आधे विकास नगर को तबाह कर देगा। मुझे ज्वाला शक्ति का प्रयोग करने की आवश्यकता नहीं, इसके लिए मेरी शारीरिक शक्ति ही बहुत है, जिसके सामने ना इस पिंजरे की मजबूती कोई महत्व रखती है और ना तुम्हारा मायावी ज्ञान, ना तो तुम्हारी सहायता करने वाली कोई बाहरी शक्ति कोई महत्व रखती है, धड़ाक, और ना शारीरिक क्षमता। हतप्रभ कर देने वाला था भोकाल का क्रोध, जो कालका और उसके साथियों पर प्रलय बनकर बरस रहा था। विनाश का तांडव करते भोकाल के शरीर को अचानक एक भयानक जबड़े ने जकड़ लिया और वो भयानक जबड़ा बना था उन किरणों से जो उस प्रहारा से निकली थी जिसे कालका ने अपने मस्तक पर धारण किया हुआ था। भोकाल की शक्तियों का तोड़ भी हमारे पास। यह चमत्कारी प्रहारा जिसे मेरा उल्लू लेकर आया था, जो भोकाल का ही है और भोकाल की ही मौत बन गया है। हा हा हा। उफ, प्रहारा की किरणों से निर्मित ये जबड़ा मुझे समूचे ही निकल जाने के प्रयास में। ये जबड़ा मेरी मृत्यु का कारण बन सकता है अगर इसे समाप्त न किया गया तो। लेकिन ये किरणों का बना हुआ है, इसलिए इस पर ना तो किसी शक्ति का प्रभाव पड़ेगा और ना किसी अस्त्र शस्त्र का। इसे समाप्त करने का एक ही तरीका है, कालका के मस्तक से प्रहारा हटा दिया जाए। इससे प्रहारा का संबंध इसके उसके मस्तिष्क से टूट जाएगा और ये जानलेवा जबड़ा स्वयं ही समाप्त हो जाएगा। ऐसी विकट स्थिति में ऐसा हो पाना एकदम असंभव है, परंतु अगर मुझे अपने प्राण बचाने हैं तो अपनी शक्ति के एक एक कतरे का प्रयोग करके मुझे इस असंभव कार्य को संभव करना ही होगा। धड़ाक! कालका को सपने में भी गुमान न था कि उस असंभव को भी संभव बनाया जा सकता है, इसलिए ना तो वह प्रहारा को अपने मस्तक से छिटकने से रोक पाया और ना ही रोक पाया उसे भोकाल के हाथ में पहुंचने से। तुरीन की ये निशानी अगर किसी के मस्तिष्क पर शोभा देती है, धड़ाक, तो वह भोकाल का मस्तक है दुष्ट। भोकाल के साथ साथ प्रहारा का कहर भी सहन सहना पड़ रहा था कालका को, तो भला कैसे ना घुटने टेक देता वह। वैंसी का सहारा लेकर तूने अपनी माया से लूटपाट का घिनौना जाल अवश्य फैलाया कालका, लेकिन नगर सेठ के तीनों पुत्रों की हत्या के पीछे तेरा उद्देश्य कुछ और ही है, क्योंकि नगर सेठ के पुत्रों की हत्या करने के पश्चात भी तूने अभी तक उसे लूटने का कोई प्रयास नहीं किया है। अपना वह उद्देश्य बता कालका, वरना तेरे लहू की लाली से लाल हो जाएगा यह काला महल। न नहीं, मुझे मत मारो, मैं मैं तुम्हें सब बता दूंगा। आ खच ओह। कालका कुछ बता ना सका क्योंकि उस खंजर ने उसकी जीवन लीला समाप्त कर दी। खंजर फेंकने वाले की खोज में दौड़े भोकाल को अंधेरे और काला महल की कालिक के सिवा वहां कुछ नहीं मिला। कालका किसी बहुत बड़े रहस्य का पर्दाफाश कर पाता इससे पहले किसी ने उसे सदा के लिए शांत कर दिया। लेकिन वह था कौन? उसे सामने लाना होगा, लेकिन उससे पहले इन सभी को बंदी बनाकर पहुंचाना होगा राजधानी। अपनी शुभचिंतक वैंसी देखने के पश्चात भी मेरा जीवित रहना इस बात का प्रमाण है कि सदियों से वैंसी से जुड़ी सभी बातें मिथ्या और निरर्थक है। वास्तव में वैंसी जो संदेश देती है वे मृत्यु संकेत नहीं होते, बल्कि सचेत करने के संदेश होते हैं।
कि जिसे भी वैंसी दिखी, शीघ्र ही उस पर कोई बड़ा संकट आने वाला है, इसलिए वह उस संकट से सचेत हो जाए और अपने प्राण बचा ले। लेकिन ऐसा नहीं होता। वैंसी के संकेत को मृत्यु संकेत समझ लिया जाता है और वैंसी को देखने वाला व्यक्ति अपनी मृत्यु के सिवा कुछ नहीं सोच पाता। मृत्यु के भय से भयभीत होकर वह सावधान हो जाता है और उसी असावधानी से बन जाता है वह काल का शिकार। लेकिन काल मुझे अपना शिकार नहीं बना पाया। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि तुरीन की आत्मा ने मुझे जो संकेत दिए, उन्हें मैंने मृत्यु संकेत के रूप में नहीं लिया था, बल्कि सचेत करने वाले संकेतों के रूप में लिया। वैंसी के साथ साथ भोकाल ने काला महल से जुड़ी दुर्भावनाओं को भी सभी के सामने स्पष्ट किया। पर अभी इस रहस्य की एक कड़ी गायब है, लेकिन शीघ्र ही मैं उसे भी खोज लूँगा, क्योंकि दसियों सरदार कालका को समाप्त करने का प्रयास विफल हो गया। वह जीवित है और घायल अवस्था में राजवैद्य के निवास पर मौजूद है। शीघ्र ही मैं उससे सब कुछ जान लूँगा। भरे दरबार में की गई भोकाल की उस घोषणा ने किसी के दिलो दिमाग में खलबली मचा दी। कालका की ज़िंदगी मेरी मौत है, मुझे उसे ख़त्म करना होगा। आज रात ही। यही है राजवैद्य का निवास और वो है कालका, जो एक बार मेरे हाथों मरने से बच गया लेकिन अब नहीं बचेगा। खटाक! लबादाधारी को शक्तिशाली वार ने चारपाई पर सोए कालका की गर्दन धड़ से अलग कर दी और इसी के साथ उसकी आंखें आश्चर्य से फट गई। ओ नहीं, ये तो कालका का पुतला है। सही पहचाना, ये कालका का पुतला ही है। वह बेचारा तो तुम्हारे खंजर का शिकार बनकर काला महल में ही स्वर्ग से धार गया था। ये तो तुम्हें सामने लाने की मेरी चाल थी जो शत प्रतिशत सफल होगी, इसका मुझे विश्वास था, क्योंकि मेरा विचार था कि कालका की सहायता करने वाला और काला महल का रहस्य जानने वाला कोई राज दरबार में गहरी पैंठ रखने वाला व्यक्ति ही होगा। और मेरा विचार सही है या गलत, इसका प्रमाण तो आप ही देंगे। नगर प्रमुख चंडी सिंह। ओह, तुम दस्यु कबीले और काला महल के बारे में जानते थे। उसी के आड़ में तुमने कालका के साथ साठ गांठ करके नगर सेठ के तीनों पुत्रों को वैंसी दिखाने और उनकी हत्या करने की योजना बनाई। और ऐसा तुमने इसलिए किया था कि तुम नगर सेठ यानी अपने भाई की सारी संपत्ति हड़प लो। तूने बिल्कुल ठीक कहा भोकाल, लेकिन यह सब जानकर तू जीवित नहीं बचेगा। इस राख में भस्म कर, इस राख से भस्म कर डालूंगा मैं तुझे। उफ, ठीक वैसे ही जैसे कालका के साथी भस्म होते हैं। भोकाल को समझ पाता उससे पहले उसके शरीर पर मौजूद राख भक्क से चमक उठी। आह, हा हा, अब कुछ ही क्षणों में तेरा शरीर राख में मिलने जा रहा है भोकाल। नगर प्रमुख चंडी सिंह को अब किसी भी समय भोकाल के भस्म होने की उम्मीद थी, लेकिन उसकी सभी उम्मीदों पर भोकाल की उस प्रतिक्रिया ने पानी फेर दिया। उसके देखते देखते प्रहारा की किरणों से बनी एक नली ज़मीन को फाड़ती चली गई और फिर एक क्षण बाद ही धरा के गर्भ से बाहर आए इस पानी ने मेरी आग भी बुझा दी है और मेरे शरीर पर मौजूद भस्म कर देने वाली राख को भी धो दिया है। अब मुझे अपने वारों से तेरे मस्तिष्क में भरे उन गंदे विचारों को धोना है, था जिन्होंने धन संपत्ति के लोभ में तुझे अपने ही लहू को पानी की तरह बहाने के लिए विवश किया। भोकाल के प्रहारों ने शीघ्र ही धराशायी कर दिया चंडी सिंह को। समाप्त। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं भोकाल की अगली कॉमिक्स में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।